हेलो दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पिछली वीडियो में मैंने आपको इस ब्लाउज़ की कटिंग बताई थी, इस वीडियो में मैं आपको इसकी stitching करना बताऊंगी। stitching से रिलेटेड सभी जानकारी के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। सबसे पहले हम ब्लाउज़ की स्लीव्स को बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने ब्लाउज़ की स्लीव्स को लिया हुआ है और जो हमने अस्तर में जॉइंट्स बनाकर तैयार किए थे, सबसे पहले हम उन्हें जॉइंट्स को स्टिच करेंगे। दोनों साइड में और दोनों स्लीव्स में हमें इस तरीके से जॉइंट्स को रखना है और स्टिच कर लेना है। एक बार इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इसे खोलकर ऊपर से एक और सिलाई इस पर लगा देंगे। यह सिलाई हमें मार्जिन को साइड में लेकर मार्जिन पर लगानी है। इसी तरीके से हमें दूसरी साइड के जॉइंट को भी स्टिच कर लेना है। दूसरी स्लीव को भी इसी तरीके से हमें स्टिच करना है। दूसरी स्लीव को स्टिच करने से पहले हमें ध्यान रखना है कि जो हमारे फ्रंट आर्म होल की गोलाई है वो बिल्कुल आमने सामने होनी चाहिए। इसके लिए आप एक स्लीव को दूसरी स्लीव के ऊपर इस तरह से रखते हुए स्टिच कीजिएगा और हमारे जो सिलाई वाला हिस्सा है वो दोनों अंदर की साइड आना चाहिए। इसी तरीके से हमें दोनों स्लीव्स बनाकर तैयार कर लेनी है। इसके बाद हमें हमारे मेन फैब्रिक को लेना है और इसमें हमें अस्तर को अटैच करना है। इसके साथ अस्तर को अटैच करने के लिए सबसे पहले इसके सेंटर पार्ट पर हम छोटा सा कट लगाएंगे और अस्तर वाले फैब्रिक पर भी हम सेंटर में कट लगा लेंगे और सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए कॉर्नर पर हमें एक स्टिच करना है। इस तरीके से इसे प्लेस करना है और उल्टी साइड में हमें प्लेस करना है। अंदर की साइड हमारी सीधी साइड होनी चाहिए। इस तरीके से कॉर्नर पर आपको स्टिच कर लेना है। इस तरीके से एक सिलाई लगाने के बाद आपको इसे अंदर की तरफ पलट लेना है। इस तरीके से अस्तर को अंदर करते हुए बाकी की तीनों साइड में हम सिलाई कर लेंगे। जिस तरीके से हमने ये एक स्लीव को स्टिच किया है उसी तरीके से दूसरी स्लीव्स को भी हमें बनाकर तैयार कर लेना है। और स्लीव्स को स्टिच करते समय हमेशा इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना है कि जो हमारा फ्रंट आर्म होल है वो दोनों आमने सामने ही आना चाहिए। अब हमें इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। यह हमारी एक स्लीव पूरी तरीके से स्टिच हो चुकी है। इसी तरीके से आपको दूसरी स्लीव्स को भी स्टिच करना है। हमें अपने स्लीव्स के सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लेना है। इसी तरीके से आपको दूसरी स्लीव्स को स्टिच करना है और ये जो फ्रंट आर्म होल की कटिंग है ये आमने सामने रखते हुए स्टिच करना है। हमारी दोनों स्लीव्स बनकर तैयार है। अब हमें बैक पार्ट को स्टिच करना है। बैक पार्ट को स्टिच करने के लिए सबसे पहले हमने जो बैक पार्ट के लिए साइड में जॉइंट्स बनाकर तैयार किए थे उन्हें हमें स्टिच करना है। सबसे पहले हमें दोनों साइड को इस तरीके से जॉइंट को रखना है और ऊपर से एक सिलाई लगाकर इसे स्टिच कर लेना है। एक सिलाई लगाने के बाद इसे हम खोलकर मार्जिन के ऊपर एक और सिलाई लगा लेंगे।
इस तरीके से हमें दूसरी साइड के जॉइंट को भी बनाकर तैयार कर लेना है। जॉइंट को स्टिच करने के बाद जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसे हम कट कर देंगे। साइड में जॉइंट्स लगाने के बाद अब हमें इसके नेक को फिनिशिंग करना है। नेक की फिनिशिंग करने से पहले सबसे पहले हमें यह देखना है कि हमारे नेक की ब्रॉडनेस कितनी है। हमें नेक की ब्रॉडनेस पौने तीन इंच पर रखनी है और इसके सेंटर में हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। इसके बाद हम हमारा अस्तर का फैब्रिक लेंगे और उस पर पौने तीन इंच पर इस तरीके से दोनों साइड में मार्क लगा देंगे। अब हमें हमारे मेन फैब्रिक को लेना है और मेन फैब्रिक के और अस्तर के सेंटर पार्ट को मिलाते हुए रख लेना है। ये हमारे मेन फैब्रिक की ब्रॉडनेस नेक की ज़्यादा आ रही है, इसीलिए हमें इसमें एक सिलाई लगानी पड़ेगी। इस तरीके से सेंटर में इसे फोल्ड करेंगे और हाफ इंच पर हम इसमें इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। सिलाई हमें बिल्कुल नीचे तक नहीं लगानी है, तिरछी करते हुए हमें सिलाई को बाहर निकाल देना है। इस तरीके से आपको एक सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद में हमें इसके ऊपर अस्तर के फैब्रिक को सिलाई वाले सेंटर पर रखना है। इस तरीके से अब ये हमारा जो नेक की ब्रॉडनेस है इसके साथ परफेक्ट बैठ चुकी है। इस तरीके से इसे हमें प्लेस कर लेना है और पिनअप कर लेना है। इस तरीके से पिनअप करने से हमारा अस्तर और मेन फैब्रिक इधर उधर भागेगा नहीं और हमें stitching करने में आसानी होगी। पूरे नेक की गोलाई में हमें एक पिनअप लगा लेनी है। इसके बाद में हमें नीचे वाले पार्ट में भी एक सेंटर वाले पार्ट में पिनअप करना है। इसके बाद में नीचे वाले पार्ट में भी पिनअप करना है। इस तरीके से पूरा फैब्रिक में पिनअप करके स्टिच करना है। अब हमें हमारा जो नीचे से हमें एम्ब्रॉयडरी दिखाई दे रही है, एम्ब्रॉयडरी के बिल्कुल कॉर्नर पर लेते हुए stitching करनी है। नेक की गोलाई में लेते हुए हमें इसे स्टिच करना है। इस तरीके से पूरे नेक को हमें स्टिच कर लेना है और नीचे वाली सेंटर में भी हमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए एक स्ट्रेट लाइन में stitching कर लेनी है। ये हमारी दोनों साइड से stitching हो चुकी है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देते हैं। अब हम हमारी सारी पिंस को निकाल लेंगे। सभी पिंस को निकालने के बाद हमें नेक वाले साइड से राउंड में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सेंटर वाले पार्ट को काट के अलग निकाल लेना है। इस तरीके से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें इसे कट करना है। हमें ध्यान रखना है कि हमारी सिलाई कट नहीं होनी चाहिए। अब हमारे नेक में जहाँ जहाँ पर गोलाई है वहाँ पर हमें छोटे छोटे कट्स लगाने हैं। कट्स लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटनी नहीं चाहिए। इस तरीके से कट्स लगाने के बाद आपको इसे अंदर की तरफ पलटना है। अंदर हाथ डालते हुए इसे आप बाहर पलट लेंगे तो हमारा जो सिलाई वाला मार्जिन है वो अंदर की तरफ चला जाएगा। उसके बाद में आपको इस तरीके से नाखून से इसे क्रीज बना लेनी है।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट फिनिशिंग के साथ नेक बनकर तैयार हुआ है। प्रॉपर फिनिशिंग हमारी इसमें आई है। इसके बाद में हमें बाकी की सभी साइड्स को अस्तर के साथ में जॉइंट कर लेना है। दोनों तरफ से हमें अस्तर के साथ इसे जॉइंट करना है और जब हमारा ये जॉइंट हो जाएगा उसके बाद में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। ये हमारा बैक पार्ट पूरी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम फ्रंट हुक में प्रिंसेस कट के साथ बनाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। बाकी की stitching हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.